आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे नोट्स कैसे बनाएँ। बहुत सारे स्टूडेंट का डाउट रहता है कि हम अपना नोट्स किस प्रकार से बनाएँ, जो कि क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के स्टूडेंट के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होने वाली है वीडियो। स्टूडेंट, आपको इसमें पता चलेगा कि टॉपर्स अपना नोट्स किस प्रकार से बनाते हैं और हमें अपना नोट्स किस प्रकार से बनाना चाहिए। तो स्टूडेंट, हम सारे पॉइंट्स इस वीडियो में देखेंगे। तो सबसे पहला पॉइंट्स है यहाँ पे आपको किस प्रकार से अपना नोट्स बनाना चाहिए। उसमें सबसे पहला पॉइंट है स्टूडेंट, जो कि मेन पॉइंट है, चैप्टर को अच्छे से समझें। स्टूडेंट, आपको जिस भी चैप्टर का नोट्स बनाना है, जैसे कि आप मान लीजिए मुझे साइंस का चैप्टर फर्स्ट का नोट्स बनाना है, तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, उस, उस चैप्टर को रीड करेंगे, यानी रीड करेंगे। रीड करके उसमें जितने भी टॉपिक हैं हम सारे टॉपिक को रीड करके अच्छे से समझ लेंगे स्टूडेंट। उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो दूसरा हमारा पॉइंट है, चैप्टर को कम से कम एक बार अवश्य पढ़ें। स्टूडेंट, हम नोट्स बनाने से पहले क्या करेंगे, नोट्स हम जब बनाएंगे तो नोट्स बनाने से पहले हम चैप्टर को एक बार सारा थ्योरेटिकली कंप्लीट कर लेंगे स्टूडेंट। कंप्लीट करने के बाद ही अब हम क्या करेंगे, दोबारा जब स्टार्टिंग करेंगे उसका रिवीजन, तब हम नोट्स बनाना स्टार्ट करेंगे स्टूडेंट। अपने नोट्स में इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को नोट कर सकते हैं स्टूडेंट। अब हम देखते हैं नोट्स बनाने के लिए जो तीसरा टॉपिक है, तीसरा टॉपिक क्या है, सभी टॉपिक में छोटा-छोटा डिस्क्रिप्शन लिखें। छोटा-छोटा डिस्क्रिप्शन का मतलब है स्टूडेंट यहाँ पे कि छोटे-छोटे पॉइंट्स लिखें वहाँ पे। जैसे कोई हमारा बड़ा पॉइंट्स है तो उसको क्या करना है, आपको छोटे पॉइंट्स में कन्वर्ट करके छोटा-छोटा डिस्क्रिप्शन यानी छोटे-छोटे पॉइंट्स आपको लिखने हैं स्टूडेंट। यदि आप चैप्टर को एक से दो बार पढ़ लेते हैं तो आपको मैक्सिमम चीज़ें याद हो जाती हैं, आइडिया मिल जाता है कि हमें अपना नोट्स किस प्रकार से बनाना चाहिए। सो स्टूडेंट, आपको इतनी सारी बातें याद रखनी है। अब जो चौथा पॉइंट आता है स्टूडेंट, नोट्स को साफ़ सुथरा रखें। बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं, नोट्स को बनाते हैं, नोट्स में उसी में कट पीट करते रहते हैं, तो वैसे क्या होता है, आपका नोट्स एक मतलब कि अच्छा नहीं लगता है देखने में, ना आप सही तरीके से उसको बाद में रीड कर सकते हैं। यानी कि जब आप बाद में रिवीजन करेंगे तो आप सही तरीके से समझ नहीं पाएंगे और आप पढ़ भी नहीं सकते अच्छे तरीके से कि यह क्या लिखा गया है। तो आपको क्या करना है, अपने नोट्स में कट पिट इस प्रकार से बिल्कुल ही नहीं करने हैं स्टूडेंट। यदि आप अपना नोट्स बना रहे हैं तो कहीं गलत हो गया तो इस प्रकार से सिर्फ एक लाइन चला देंगे, आपको इस प्रकार से कट पिट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो स्टूडेंट, यह हो गया चौथा पॉइंट। अब हम देखते हैं पांचवा पॉइंट, भाषा को आसान रखें। स्टूडेंट, जैसे कि आप हिंदी में अपना नोट्स बना रहे हैं तो आपको क्या करना है, आपको जिस प्रकार से जो भी चीज़ें हैं, जिस प्रकार से आपको समझ में आ रही हैं, जिस भी लैंग्वेज में, वह भाषा आपका इंग्लिश है तो आप इंग्लिश में लिख सकते हैं, हिंदी है तो हिंदी में लिख सकते हैं। यानी कि आपको ज़रूरी नहीं है कि आप हिंदी में बना रहे हैं तो सिर्फ हिंदी में ही लिखें। आपको कुछ लैंग्वेज ऐसे होते हैं, कुछ, कुछ वर्ड ऐसे होते हैं जो कि इंग्लिश में आसान पड़ते हैं, तो आप वहाँ पे इंग्लिश का भी यूज कर सकते हैं। तो आपको यह चीज़ें ध्यान देनी है। अब जो छठा पॉइंट आता है, छठा पॉइंट में क्या है स्टूडेंट, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को ज़रूर नोट करें। नोट पॉइंट लिख करके उस इंपॉर्टेंट पॉइंट को उसमें नोट करना है स्टूडेंट। इससे हमारा क्या होता है, एग्जाम टाइम में स्टूडेंट कम समय में हम सारे चैप्टर को कवर कर सकते हैं रिवीजन के द्वारा, जो हम नोट्स बनाए रहते हैं नोट्स के द्वारा। स्टूडेंट बाद जो सेवन पॉइंट आता है हमारा, अपने नोट्स में चित्र को भी रखें। स्टूडेंट कुछ ऐसे टॉपिक होते हैं या कुछ ऐसे चैप्टर होते हैं जिसमें हम क्या करते हैं, सारा वर्ड में लिख करके इंक्लूड नहीं कर सकते, नोट्स नहीं बना सकते। तो आपको क्या करना है, जहाँ पर भी आवश्यकता लग रही है वहाँ पर आप अपने नोट्स में चित्र को भी इंक्लूड करेंगे। यह ड्राइंग होता है, माइंड को इजीली स्टूडेंट याद हो जाता है। आप किसी भी चीज़ का रूपरेखा देख लेते हैं चित्र के द्वारा तो आपके माइंड में हमेशा के लिए याद हो जाता है। आप उसे कम समय में इजीली कहीं बना सकते हैं, उसके बारे में आप डिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं। तो आठवां पॉइंट है स्टूडेंट, अपने नोट्स में कम से कम तीन कलर के पेन का उपयोग अवश्य करें। स्टूडेंट आपको नोट्स बनाते समय तीन कलर का पेन अवश्य यूज करना है ताकि हमें एग्जाम टाइम में जो होता है अच्छे से इजीली विजुअल हो और हमें चीज़ें अच्छे से समझ में आए। आप चाहे तो ब्लैक पेन का यूज कर सकते हैं और ब्लू पेन का यूज कर सकते हैं या तो फिर ग्रीन पेन का यूज कर सकते हैं, या तीनों या तीन प्रकार की पेन स्टूडेंट बेस्ट होती हैं। तो इस प्रकार से आपको अपना नोट्स बनाना है। नोट्स बनाते वक्त सबसे पहले आपको उस चैप्टर को रीड करना है स्टूडेंट। रीड करके फिर जब आप दोबारा रिवीजन लगते हैं उस चैप्टर का करने, उसके बाद आपको अपना नोट्स बनाना स्टार्ट करना है। स्टूडेंट आपको कभी भी दूसरे का नोट्स नहीं लेना है। दूसरे का नोट्स लेंगे तो क्या होगा कि वह अपने लैंग्वेज में अपने हिसाब से लिखेगा जिस प्रकार से वह समझ सकता है, और आप अपना नोट्स बनाएंगे तो अपने हिसाब से अपने लैंग्वेज में स्टूडेंट लिखेंगे। तो नोट्स बनाने का स्टूडेंट फ़ायदा क्या होता है, नोट्स बनाने का मैं आपको फ़ायदा बता दूं। स्टूडेंट यदि आप जैसे नोट्स बना ले रहे हैं तो नोट्स, नोट्स में अब क्या होता है, इंपॉर्टेंट टॉपिक लिखते हैं, इंपॉर्टेंट नोट पॉइंट्स लिखते हैं, तो वही चीज़ें बोर्ड एग्जाम में आती हैं। तो बोर्ड एग्जाम के समय आपके पास समय बहुत कम रहता है, तो उस समय में स्टूडेंट यदि आप सारे चैप्टर का रिवीजन कर लेते हैं तो आपके बोर्ड में मैक्सिमम मार्क्स आने के चांसेस बन जाते हैं, क्योंकि स्टूडेंट आप अपने नोट पॉइंट में यानी जो नोट्स होता है उसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और इंपॉर्टेंट टॉपिक लिखे होते हैं, जो कि बोर्ड एग्जाम में वही टॉपिक या वही पॉइंट स्टूडेंट आते हैं। तो आप यदि रिवीजन किए रहेंगे तो बना करके अच्छे तरीके से स्टूडेंट लिख सकते हैं। तो नोट्स का यही फ़ायदा होता है कि कम समय में मैक्सिमम आउटपुट हमें मिल जाता है। तो इस प्रकार से स्टूडेंट यदि आप क्लास टेंथ या क्लास ट्वेल्थ में हो तो आप नोट्स अवश्य बनाएं स्टूडेंट। नोट्स बनाने का बहुत ही अधिक फ़ायदा होता है। स्टूडेंट आपको नोट्स अवश्य बनाने हैं यदि आप क्लास टेंथ या क्लास ट्वेल्थ में स्टडी कर रहे हैं। सो स्टूडेंट इस प्रकार से हमने देखा कि नोट्स कैसे बनाएं, टॉपर्स अपना नोट्स कैसे बनाते हैं, किस प्रकार से बनाते हैं। स्टूडेंट यदि आपको किसी और भी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करें ताकि मैं उस पर्टिकुलर टॉपिक पे वीडियो बना सकूं। स्टूडेंट वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरे आने वाले सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप सभी तक पहुँचते रहें।